चिड़िया की अपनी नाव थी। वो नाव उसकी माँ ने उसे दी थी। चिड़िया वो नाव अपने घर के पास वाली नदी में चलाया करती और बदले में पक्षियों से कुछ भोजन ले लेती।
चिड़िया, बहुत मजा आ रहा है। मुझे नाव में जंगल की सैर करने का बहुत मजा आ रहा है। चिड़िया बहन, हमें झरने की तरफ भी लेकर जाओ और फूल भी दिखाओ।
मैं आपको पूरी नदी की सैर करवाऊंगी, आप चिंता ना करें। ऐसे चिड़िया का काम बहुत अच्छे से चल रहा था। शाम को चिड़िया अपनी नाव किनारे पर एक पेड़ से बांध देती और खुशी-खुशी अपने घर चली जाती। फिर एक दिन कबूतर और उसकी पत्नी चिड़िया की नाव में सैर करने आते हैं।
चिड़िया बहन, ये लें कुछ गेहूं के दाने और हमें नदी की सैर करवाएं।
बैठे बैठे आप। नाव जाने ही वाली थी कि वहाँ गोरी कौवी आ जाती है।
चिड़िया चिड़िया, मुझे भी जाना है, मुझे भी नदी की सैर करने जाना है।
तो आप भी बैठ जाएं गोरी बहन।
ऐसे कैसे बैठ जाऊं? पहले इस गंदी आंखों वाले कबूतर को नीचे उतारो। हम पहले बैठे हैं, हम नहीं उतरेंगे।
गोरी बहन, आप साथ ही बैठ जाएं, सब बातें करेंगे, नदी की सैर करेंगे सब।
नहीं चिड़िया, मुझे इस कबूतर से गंदी बू आती है। पहले इससे कहो कि नदी में नहाए, फिर ही मैं इसके साथ बैठूंगी।
चिड़िया बहन, हमने आपको पहले भोजन दिया है, आप चलें, हम भी इसे साथ लेकर नहीं जाना चाहते। फिर चिड़िया गोरी को बिठाए बिना ही नाव लेकर चलती है।
गंदी आंखों वाला कबूतर, मैं अभी जाकर कालू को बताती हूँ। इस छोटी चिड़िया की इतनी हिम्मत कि मुझे बिठाए बिना ही कश्ती चला ले। <laughs> चिड़िया नाव ले गई और मुझे बिठाया ही नहीं नाव में। मेरी बहुत बेइज्जती हुई है कालू जी। हम भी बनाएंगे, हम भी नाव बनाएंगे और सारा सारा दिन नदी में सैर करेंगे। कालू जी सच? हाँ, चलो मेरे साथ।
फिर वो दोनों घने जंगल में जाते हैं और वहाँ से एक सूखा हुआ पेड़ काटते हैं।
कालू जी, अब इस सूखे पेड़ से नाव कैसे बनेगी? नाव बनाएगा बढ़ई। चलो लकड़ी लेकर बढ़ई के पास जाते हैं। बढ़ई बढ़ई, हमें इस लकड़ी से एक अच्छी सी नाव बना दो। मैं अच्छा काम करता हूँ, मैं अभी आपको नाव बना देता हूँ।
फिर बढ़ई काम शुरू करता है और थोड़ी देर में बढ़ई एक अच्छी नाव बना लेता है। चलो कालू जी, अब तक नाव बन गई होगी। गोरी और कालू जो थोड़ी दूर बैठे इंतजार कर रहे थे, दोनों बढ़ई के पास जाते हैं।
पैसे दो और नाव ले जाओ। चाचा छम छम बढ़ई जी, अभी मेरे पास पैसे नहीं है, मैं बाद में दे दूंगा।
हाँ हाँ, हम कौन सा भाग रहे हैं कहीं।
मुझे पहले ही पता था तुम्हारा कौवा ये नहीं, तुम्हारी वो वाली नाव है, वो ले जाओ और पैसे की कोई बात नहीं, बाद में दे जाना।
बढ़ई भी चालाक था, वो कौवों को पुरानी और छेद वाली नाव दे देता है, जिसे लेकर कौवे खुशी खुशी वहां से चले जाते हैं।
मुझे अपनी मेहनत लेना आती है,
बढ़ई खुद से ऐसे कहता है। कौवे जाकर वो नाव नदी में रखते हैं। छोटी और कमजोर चिड़िया, देखो हमने भी अपनी नाव बना ली।
चिड़िया, गोरी के पास इतने पैसे कहाँ से आए नाव खरीदने के लिए?
जरूर किसी को उल्लू बनाकर नाव ले आए होंगे ये दोनों। कौवे नाव में बैठकर नाव चलाते हैं। नाव अभी थोड़ी ही दूर गई थी कि नाव में पानी भरने लगता है और नाव डूबने लगती है।
कालू, कालू जी,
नाव में पानी भर रहा है, हम डूब जाएंगे।
छेद, नाव में छेद है, जल्दी करो।
फिर वो दोनों जल्दी से नाव छोड़कर उड़ जाते हैं और अपनी जान बचाते हैं। किनारे पर खड़ी चिड़िया और दूसरे पक्षी ये सब देखकर हंस रहे थे और कौवों की नाव अपने पहले ही सफर पर डूब जाती है। प्यारे दोस्तों, इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि जिसका काम उसे ही साझे। आज चिड़िया ने अपने दोस्तों की दावत की थी। रानो चिड़िया और गुड़िया मिलकर खाना बना रही थीं कि कुकू आकर खाना उठाकर खाने लगता है। रानो उसे मना करते हुए कहती है, कुकू बेटा चलो पहले हाथ धोकर आओ।
मम्मा, मेरे हाथ साफ हैं, अभी तो हाथ धोए थे।
बेटा, खाना खाने से पहले हमेशा हाथ धोने चाहिए, वरना हम बीमार पड़ सकते हैं।
अच्छा मम्मा, मैं अभी हाथ धोकर आता हूँ।
कुकू झट से हाथ धोकर आ जाता है। बेटा, मेहमान आने ही वाले हैं, वो आए तो सब एक साथ खाते हैं।
मम्मा, मुझे बहुत भूख लगी है, अच्छा चलें थोड़ा सा चखा दें, बाकी मेहमानों के साथ खा लूंगा।
ये लड़का बाज नहीं आएगा। फिर चिड़िया कुकू को खाना दे देती है। कुछ ही देर बाद चिड़िया के दोस्त भी आ जाते हैं। सब मिलकर खाना खाते हैं। कुकू और गुड़िया अपने दोस्तों के साथ खूब मस्ती करते हैं। गुड़िया को डरावनी कहानियाँ बहुत पसंद थी, इसलिए वो अपने दोस्तों को डरावनी कहानियाँ सुनाती है। फिर रात गए सब अपने अपने घरों को चले जाते हैं। चिड़िया और उसके बच्चे भी सो जाते हैं। आधी रात को गुड़िया की अचानक आंख खुल जाती है। गुड़िया को प्यास लगती है।
क्या अब मैं मम्मा को जगाऊं? नहीं नहीं, वो अभी सोई हैं, वो बहुत थकी हुई हैं, मैं खुद ही पानी ले आऊंगी। गुड़िया खुद से ही बातें कर रही थी और खुद को हौसला देते हुए कहती है, ये सिर्फ अंधेरा है, मैं नहीं डरती अंधेरे से, मैं अपनी मम्मा की बहादुर बेटी हूँ। फिर अचानक उल्लू की आवाज़ आती है। गुड़िया चलाती है, मम्मा! मम्मा चिड़िया लेटे लेटे ही पूछती है, क्या हुआ गुड़िया बेटी? कुछ नहीं मम्मा, ये तो बस एक उल्लू की आवाज़ थी। फिर गुड़िया चंद कदम आगे बढ़ती है और उसे सामने सफेद फूलों की टोकरी नजर आती है, जो कि अंधेरे में सफेद कपड़े की तरह दिखाई देती है। गुड़िया फिर से चलाती है, मम्मा! क्या बात है गुड़िया बेटी, रात हो गई है बेटी, सो जाओ। फिर हवा से कुछ फूल गुड़िया के पास आकर गिरते हैं। गुड़िया घबराकर पीछे हो जाती है। मैं भी कितनी बुद्धू हूँ, ये तो फूल है। गुड़िया फिर आहिस्ता आहिस्ता कदमों के साथ चलना शुरू कर देती है और रसोई में जाकर ग्लास में पानी डालने लगती है। अभी गुड़िया पानी पीने ही वाली थी कि वो गिलास में देखती है, पानी का रंग लाल था। गुड़िया की तो चीख ही निकल जाती है। मम्मा, मम्मा, जल्दी यहाँ आओ। क्या हुआ गुड़िया बेटी? मम्मा, खून। चिड़िया हंसने लगती है। तुम पर डरावनी कहानियों का असर हो गया है। ये खून नहीं है, ये तो वो शरबत है जो शाम को मैंने मेहमानों के लिए बनाया था।
मम्मा, ये नींद में पागल हो गई है।
गुड़िया अभी भी डरी हुई थी। गुड़िया बेटी, ये डर हमारे अंदर होता है। तुम जैसा सोचोगी तुम्हारी आंखों के सामने वैसी ही तस्वीरें बनेंगी। हाँ मम्मा, आप ठीक ही कह रही हैं। मैंने एक कहानी सुनी थी जिसमें हर तरफ खून ही खून होता है, शायद इसलिए मुझे ऐसा महसूस हुआ। चलो बच्चों, अब रात बहुत हो गई है, अब सो जाओ। सुबह जब सब उठते हैं तो कुकू कहता है,
मम्मा, ये देखें, खून।
सब उसकी बात सुनकर हंसने लगते हैं।